हाई फ्रेंट्स आज मैं आपको दिखाऊंगे कि मैंने अपने बैलकनी में कौन-कौन से प्लांट लगाई हुए हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्टार्टिंग करते हैं में ट्यफिन बैक आप बैलकेस से आप देखरहें तो उस्तों कितना जादा सुन्द प्लांट लग रहा हैं ऑपना कोई प्लांट लगाने के लिए सोच रहे हो तो मैं आपको सुझेस्ट करूंगी कि आप यह प्लांट लगाईएंगा यह बहुत ज्य पर आपको इस प्लांट को लगाने से पहले एक बात का जुरू धियान देना होगा अगर आपके गर में छोटे बच्चे है या फिपैट है तो आप इस प्लांट को ना ही लगाए क्योंकि यह प्लांट थोड़ा सा जहरीला होता है अगर आप इसके लिप्स को भी टच कर रहे प्लांट चनचर में काफी इच्छा ग्रोव कर जाता है अब हम बात कर लेते हैं दूसरे प्लांट की वह है प्लांट में से एक है वह किसलिए आपको भी नज़र आ होगा जया लिप्स होते हैं और बहुत जादा ध्यादा लगते हैं आप दीख रहे हो इसमें ग्रीन और य तो यलो और गरीम कोलर लिया तो मुझे भूह ज़्यादा सुदर लगता है और दोस्तह यह भी इंडॉर प्लांट अगर इस तरफ पर ताइम पर पानी नहीं दे रहे हो ap kald कि रेसे वो टाइम पर नहीं मिलती इस प्लांट को तो इसके जो लीब से वो मुर्जा जाएंगे और फिर से ठीक होने में भी काफी ज़्यादा टाइम लगा देता है तो अगर आपको यह प्लांट अच्छा लगता हो तभी इस प्लांट को लीजिएगा इसे प्लांट के एक प्लांट नहीं है इसे वी दो या तीन दी में संकीरेस की जुरत होती है और साथ पर टैम पर पानी की जुरत होती है वरना जो इसके लीब से वो डल हो जाएगी और जलती से किटने लगेगी इसलिए अगर आपके पास ज्यादा ओवर टैम नहीं होता कभी आप बोल भी चा प्लांट है इसमें ज़्यादा देख बाल की जुरत नहीं होती और साथ में इंडॉर प्लांट भी है तो यह इंडॉर में काफी ज़्यादा चलता भी है इस प्लांट में 15 दिन में एक बार आप इसमें वर्मी कंपोस्ट दे दीजिए बहुत ज़्याद अच्छा चलेगा ज्यादा में यह चाहते हैं गया में पंव में पकिर दीक आपको देख रही है इसके आसपवाशण लग जाते है तो वह भी चाटिक करते रहेगा तांट की कई फंगस ना लगे पत्तों को पीले कर देते हैं अब हम बायत कर लेते हैं नेक्स्ट नंट की वह द्रैसिना का प्लांट नहीं का राइटी आती है और यह वाइट लर में भी आता है और इसके कलर क होकी अर्च गर्लार कर जो की देखने में बहुत जादा अशह लगता है यह प्लांट होता है अगर सूरज के कीरन मिले तो काफी जल्दी ग्रोग करेंगा प्र सोरज कीरन से डारेक्ट नहीं चाहिए आगर कब देखम प्लांट के बहुत बहुत ज्यादा कम या इसलिए अच्छा या लगाने केलिए क्लात मैंने size फ्ली canopy थ्हीं अज़ंता है कित Also ऐसके ल confess के लिए भी थोड़ा सा केर करना कुई बच्ची ये सब्सक्रीस अधेना आफ को मैं थोड़ा दूर से दिखा اत्यों कितना अच्छ लगताहिधिन थे जा दूर से दिखने में कि उर करें होटकर लेते हैं। मनीं प्लांटन मनी प्लांट दोसर बहुत ज़्यादा सुंदर प्लांट और इंडोर प्लांट है और इसको लगाना भी बहुत ज़्यादा इजली है और अगर आप इसे डिवाइड करना चाहते हो एक ही मनी प्लांट से काफी सारे बनाना चाहते हो वह भी करना बहुत ज़्यादा असान है आ क्योंकि बुदिवार के दिन और दोस्ता एक छीज़ और बदाती वास्तो सासुरों के उनईर कहा जाता है कि मनी प्लांट को कभी घर के बाहर नहीं रखा जाता है अगर करी में क्रील की उपर रखा हुए और गेड़ना चाहिए इसलिए इसे अच्छी तिर से बांध भी दिये थोड़ी सी सेफटी करने बहुत जरूरी होती है और अगर आप इसके कटिंग लगाने की सोच रहे हो तो कटिंग को आप डायरेक्ट मिट्टी में मत लगाना मिट्टी होती है इसलिए अगर आप चार-पाइस दिरों में एक बार इससे सूरज की किर्णों के सामने रख रहे हूं तो यह काफी अच्छा चलता है दोस्तों यह प्लांट थोड़ा सा जहरीला होता है इसकी जो लीप्स है वो थोड़ी सी जहरीली होती है अगर आप इसकी लीप्स कटिंग लगाने की सोचियो तो डाली कहीं से भी तोड़ कर इसकी मिट्टी में लगा दीजिए बहुत अच्छी तरह से ग्रो कर जाएगा और इसी प्लांट के मैंने साइड में लगाई हूई है तुलसी का घर में होना अच्छा माना जाता है भो जाता सूब माना जाता है तुलसी में मातालक्ष्मी जी का वास होता है इसलिए घर में तुलसी चुरूर लगाने चाहिए और कहते है कि जहां तुलसी होती है वहां कभी गलत चीज नहीं आती इसलिए तुलसी का होना भोचा जाता जुरूरे माना जाता है घर में अब हम बात करेंगे next plant की वो है singonium का plant singonium का plant एक बैतरी indoor plant में से एक है जिसे लोग ताजी हवा के साथ साथ अच्छी किस्मत के लिए भी घर में रखते हैं कहते हैं कि यह plant positive energy provide करता है और negative energy को gain करता है इसलिए यह घर में रखना बहुँ जादा सुमाना चाहता है अगर आप इसके cutting लगाना चाहते हो तो आप इसे money plant की तरह ही लगा सकते हो जैसे money plant की cutting लगती है वैसे ही इस cutting को आप लगा सकते हो गर में दोस्तों singonium के plant को पानी बहुँ जादा पसंद है इसलिए हमेसे इसकी मिटी में थोड़ी नमी होनी चाहिए स्नęक plant ठीश स्नेक गर्षे हो यह हवा को सुथ करने के लिए बहुत ज्यादा खास प्लांट है और अगर हम बात करें इसकी देखबाल की तो इसकी देखबाल बहुत जादा कम है विल्कुल जादा दे रहे हो, तो इसके root में fungus लगना शुरू हो जाएगा और यह plant बिल्कुल खराब हो जाएगा, और इस plant को आप पाने में भी grow कर सकते हो, snack plant तर्व इंडॉर plant के लिए सबसे best plant में से एक है, अगर आपने इंडोर में स्नेक प्लांट नहीं लगाया तो आप जुरूर लगा लीजिए इसे मैंने इस तरह से इस प्लांट को अपने घर के अंदर लगाया हुआ है देख रहे हो दोस्तों कितना जाधा सुन्दर लग रहा है यह प्लांट डेकुरेशन के परपस में वे काफी अच्छा है इसे मैंने सेम पोर्ट में लगाया हुआ है तो इसलिए काफी अच्छा लग रहा है और साथ में मैंने इसे मेरर के सामने लगाया है इसलिए थ्री पोर्ट की जगल लग रहा है कि 6 पोर्ट यहां मैंने लगाए हुए है और दोस्तों सबसे अच्छी बात ही है कि यह प्लांट बहुत जादा सुप प्लांट में से एक है अगर आपके घर में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है मलब कोई परेशानी है तो यह प्लांट ज़र लगाएगा आपके यहां की घर की जो नेगेटिविटी है वो काफे हथ तक यह कम कर देगा इस प्लांट को मैंने लीविंग रूम के साथ अपने रूम में भी लगाया होगा है क्यूकि यह प्लांट बहुत जादा सूप माना जाता है इसलिह आप इसे रूम में भी लगा सकते हूँ बस एक बात काही हो ध्यान देना इस प्लांट में कि जइदा पानी नहीं देना क्यूकि इस प्लांट को बिल्कूल भी जज़़ा पानी नहीं पसंद वरना फंगस लग जाएगा रूट में आपको फ्रेंट्स में एक चीज और दिखाती हूँ आपको यह देख रहे हो दोस्तों यह मैंने कल ही बनाया है यह आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करकी जुरूर बताएगा लग रहा है ना दोस्तों अच्छा इसमें मैंने चोटे-चोटे काफे सारे मनिल प्लांट और काफे सारे प्लांट लगाए हुए हैं जो पानी वाले प्लांट होते हैं वो कई सारे मनिल प्लांट इसमें लगाए हुए हैं मैं नेक्स वीडियो में आपको जूरूर बताऊंगी यह कैसे बनाया जाता है और यह भी बताईएगा कि आपको इन में से कौन सा प्लांट सबसे ज़्यादा अच्छा लगा और आपके गर में कौन को से आपने प्लांट लगाए हुए है यह भी मुझे कमेंट करके चुरूर बताईएगा और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे क्यों फ्रेंड्स पर मिलते हैं दूसे वीडियो में बाई